में आज आप लिगो के लिए लेकर आजुके हूँ जिसका टॉपिक रहने वाला है वटा दगारंट फेरेंग्स अफ़ेर्ट फेर्फरीनग्स अपको लेकर विए जाने जी उपने अपको रेडिंग करें और वो सब्सक्षिप कि बाइदे खें अपने आपको रेडिंग में फिट एद अमत के जेगा जितना आपके साथ resonate होता है उतना ही accept करें and leave the rest ये reading सभी जोड़ी एक science के लिए है हर उम्र के विक्ति के लिए है timeless है जब भी आपस वीडियो तक पहुँचेंगे जब भी आपस वीडियो को देख रहे हैं ये है आपके साथ तभी resonate करेगा फिरचा है आपस वीडियो तक कितने भी समय बात क्यों न पहुचे हैं तो ये reading वीवर्स सभी जोड़ी एक science के लिए है मैंने अल्रेडी आपको बताया और उसके साथ साथ वीवर्स ये reading आपके love interest के लिए applicable है आपके current partner, ex partner, wife, husband या फिर आपके crush उनके लिए भी applicable हो सकती है लेकिन वापके love interest होने चाहिए तो reading स्टार्ट करते हैं without wasting any more time और देखते हैं वीवर्स कि उनकी current feelings क्या है आपको लेकर पहला card pop out हो रहा है which is the card of page of cups let's see what else we have here two of swords interesting interesting the queen of pentacles का card भी आगया है let's see what else we have आगे और क्या है देखते हैं okay so we have the card of hermit also हम और भी clarify करेंगे पर पहले हम इन cards को ना explain करते हैं okay सबसे पहले बात वीवर्स जो यहाँ पर मैपको बताना चाहूंगी वो ये है कि कही ना कही ऐसा लगता है कि जिस इसान की आप current feelings जानना चाहते है मुझे ऐसा लगता है कि ये इसानना व्यूवर्स confused है currently confused है और उस confusion में उनका जुकाव जो है वो आपके तरफ है लेकिन उनके पास life में कोई दूसरा रास्ता है कोई दूसरी परिष्टी थी है ऐसा लगता है ये कोई third party हो सकती है कोई और situation हो सकती है because you can see here कि यहाँ पर आपी two of swords का card देख रहे हैं यहाँ पर एक आप एक इनसान देख रहे हैं यहाँ पर कोई बैठा हुआ है और आखो पर पट्टी बदी है यानि कि eyes covered है और दोनों हातों में swords है यानि कि आख बंद है और दोनों हातों में swords है यह इनसान decision लेने में न in capable feel कर रहे हैं ये कुछ चूस करना चाहते हैं, कुछ सिलेक्ट करना चाहते हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि दुविधा बहुत है, एक viral confusion बहुत है, जिसमें उनका जो जुकाव है, वो साफ साफ आफ की तरफ देखतो रहा है, कि कही न कही उनका interest, कही न कही उनका जुकाव आपकी तरफ जादा है, आपकी तरफ है और ऐसा भी लगता है कि viewers आपकी तरफ बढ़ने की intention है Like they want to move towards you, आपकी तरफ आगे बढ़ने का उनका इरादा है आपकी तरफ आगे बढ़ने का उनका intention है लेकिन क्योंकि ये कार्ट पीजूफ कपस का है मैं ऐसा नहीं कहूंगी कि ये कोई unconditional love का offer है या कही न कही उनका intention है कि वो आपको अपना unconditional प्यार offer करेंगे और शादी का proposal करेंगे और commitment देंगे या कही न कही बड़ी बात है जो वो मैं नहीं कह रही हूँ लेकिन intent बता रही हूँ कि इस इनसान का currently intention है कि आपकी तरफ आने का मन है आपकी तरफ बढ़ने की इच्छा है लेकिन क्योंकि यहाँ एक दूसरी परिस्थिति इस इनसान के आगे उत्पन्न हो चुकी है एक second situation है जिसकी वज़े से यह इनसान indecisive हो रहा है यानि कि चाहकर भी decision लेने में असमर्थ चाहकर भी निर्डे न ले पाना इनकी ऐसी हालत है तो बहुत ही दुविदा है मुझे ऐसा लगता है कि इस दुविदा में यह इनसान अकेला भी feel कर रही है इस confusion में ऐसा नहीं है कि इन्हें कोई guide करने वाला है या फिर इन्हें कोई influence करने वाला या भड़काने वाला है कोई नहीं है they are alone in this अकेले ही वो इस दुविदा में है अकेले ही वो सोच विचार कर रहे है और क्योंकि अकेले वो इन चीजों पर विचार कर रहे है currently तो ये भी साफ मालूम पढ़ता है कि बहुत ज़ादा deep thinking कर रहे है ये इन्सान whoever this person is बहुत ज़ादा गेहरे विचारों में डूब गए है और क्योंकि अकेले अकेले सोच रहे हैं तो बहुत deep thinking कर रहे है तो viewers ये इन्सान अकेले बहुत पढ़ गए है ऐसा साफ साफ नजर आ रहा है और मुझे ये भी लग रहा है कि इस अकेले पन में उन्होंने अपने आपको खुद से रखा है जान पूच के उन्होंने चूज किया है कि उनको अकेला रहना है ऐसा नहीं है कि उनका साफ देने वाला कोई नहीं है उनकी life में कोई हो नहीं सकता या है नहीं फ्रेंड सरकल नहीं है या family नहीं है साफ में ऐसा तो नहीं है there are people with them लेकिन ये खुद अपने आपको अकेला रखना चाहते हैं जैसे जब हम किसी द्वंद में होते हैं या confusion में होते हैं और decision नहीं ले पाते हैं परिशान होते हैं अंदर से तो हम बाहर वालों को कहते हैं मुझे कुछ समय अकेला छोड़ दो leave me alone for some time at least कुछ समय अकेला छोड़ दो ये कुछ समय अकेले हैं और currently अकेले ही है अकेली में वक्त बिता रहे हैं चिंतन कर रहे हैं सोच रहे हैं ऐसा भी लगता है जैसे किसी problem का solution निकाल रहे हैं जैसे कुछ ढूंड रहे हैं कोई solution ढूंड रहे हैं कोई तरीका ढूंड रहे हैं जैसे जिस तरीके कोई तरीका ऐसा जिससे उनका जो दिल का उनके जो दिल की इच्छा है या जिस तरफ उनका मन है जो नका दिल चाहता है वो भी हो जाए और जो सेकंड सिचुएशन है चाहे वो थर्ड पाटी है या कुछ और सिचुएशन है वो भी कहीं न कहीं एजीली है हो जाए साब भी मर जाए लाटी बीन टूटे ऐसा कुछ यह तो मुझे लगता है इस समय उनका डिसिजन थोड़ा सा ठाफ हो रहा है पर मुझे लगता है लिए इस पूरे confusion में या इस पूरे process में they don't want to lose you यह आपको खोना नहीं चाहते है ऐसा लगता है जैसे जितना भी जो भी है उनके पास वो आप हो like उनकी love life में उनकी love life में जो भी उनके पास है वो आप हो और वो आपको खोना नहीं चाहते है they don't want to lose you इसी वज़े से जंदी को decision नहीं ले रह हैं क्योंकि अगर वो आपको नहीं चुन पाए और अपनी किसी मजबूरी अपनी किसी condition compromise या कहीं ना कहीं अपनी किसी responsibility को उन्होंने चुना तो उस वज़े से वीवर्स वो खुश नहीं रह पाएंगे वो यह जानते हैं they won't be able to able to be happy for long time ज्यादा समय तक लंबी समय तक वो खुश नहीं रह वाएंगे वो जानते हैं कि अगर वो आपको नहीं चुनेंगे क्योंकि यहां पर बात है परिस्तिती में और अपने दिल की इच्छा में चुनने की मुझे ऐसा लगता है तो लेकिन फिर भी एक उदासी है इनके चहरे पर ऐसा एक्स्प्रेशन है इनके चहरे पर जैसी दुखी है क्योंकि यह आपको नहीं खोना चाहते है they don't want to lose you चाहें उन्होंने आपको पाया है नहीं पाया है लेकिन जितना भी पाया है उतना भी खोने की इच्छा नहीं है फिर भी यह कहूंगी कोई बहुत स्ट्रॉंग ऑफर या कोई बहुत बड़ा कमिट्मेंट या मैरिज प्रपोजल कोई बिग प्रपोजल नहीं है बस कन्फूजन और और इंडिसाइसिवनेस इस बात की ही है क्योंका जुकाव आपकी तरफ अंभी है और ऐसा लगता है कि क ही ना कहीं आपकी तरफ बढ़ने का मन है यहां पर अगर हम जोडियक साइन्स की थोड़ा बात करें तो आपका या उनका जोडियक साइन हो सकता है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस येस एंड जेमिनाए, लीब्रा, अक्वेरियस जेमिनाए, लीब्रा, अक्वेरियस हो सकता है, टॉरस, वर्गु, क्या प्रिकॉन ये कुछ जोडियक साइन्स हो सकते हैं, जो आपके या उनके हो सकते हैं, अगर ये जोडियक साइन्स रेजोनेट नहीं करते हैं, आप लोगों की सिचुएशन के साथ, तो भी रीडिंग रेजोनेट कर सकती है, अगर आप इस वीडियो को ये काड एक पॉप आउट हो रहा है, ग्रोथ, मुझे लगता है वीवर्स, वो आपको खोना इसलिए नहीं चाहते हैं, क्योंकि उनका तो अभी एक विजन है, उनका तो अभी एक विजन है, भविश्य को लेकर यानि भविश्य को लेकर उनकी एक योजना है, भविश्य को लेकर उनका एक प्लान है दिमाग में कि उनको वीवर्स आपके साथ जो उनका रिष्टा है उसमें ग्रोथ चाहिए वो चाहते हैं कि आपके साथ जो उनका जो कनेक्शन है आपके साथ वो ज्यादा स्ट्रॉंग हो जाए ज्यादा स्ट्रॉंग ज्यादा डीप ज्यादा केंटेजिन लेते हैं तो अपनी इच्छाक को मारके अपने मन को मारके अपने लेना पड़ेगा इसनले वह दुखीं है इसनले कोय रास्ता रहे हैं या डूंड रहिए है में ऐसा लगता है मुझे लगता है व्युवर्स वो ख्यूंकि डिसेजन नहीं ले पा रहा है इसलिए वो भगवान के उपर डिपेंड हो रहे हैं क्योंकि वो डिसेजन नहीं ले पा रहा है वो ode के उपर डिपेंड हो रहे हैं पूरी तरह से कि कोई miracle universe कर दे मैं तो इस परिस्थिती में कुछ नहीं कर पा रहा हूं यह मैं situation में decision नहीं ले पा रही हूं confused हो रहा हूं कहीं न कहीं बहुत जादा बहुत जादा द्वंद में हूं बहुत जादा दुविधा में हूं तो मैंने decision ले पा रहा हूं तो universe कुछ ऐसा miracle कर दे universe कुछ ऐसा magical कर दे एक divine intervention हो जाए जिसमें कुछ ऐसा miracle कोई ऐसा चमतकार कोई ऐसा magic हो जाए कि सब चीज़े अपने आप सौर्ट हो जाए जो मैं चाहता हूं दिल से वो भी हो जाए और जो दूसरी situation है second situation है और third party है वो issue भी वही की वही resolve हो जाए तो जो मैं नहीं कर पा रहा हूं वो भगवान कर दे वो universe कर दे कुछ magic और miracle ऐसा कर दे कि situation ही बदल जाए case ही change हो जाए तो वो कहीं न कहीं ऐसा pray कर रहे है या ऐसी आशा कर रहे है येस मुझे लगता है विवर्ज कही न कहीं इंसान छुप छुप के आप पे नजर रख रहे है और इनका ऐसा भी मन करता है इनका ऐसा भी मन करता है कि ये क्या heißt जादू टोना कर दे क्या है साथ मैजिक कर दे क्या है वशीकरन कर दे यह क्या ऐसी आ पूजा पाट कर ले हैं सा क्या ऐसा मतलब तंत्रमंतर कर लें कि जिससे यह प्रॉब्लम सल्व हो जाए इनके हसाब से यह थीद रख से उनो कभी कभी लोग जानते भी नहीं है क्या है black magic कैसा होता है क्या है क्या है क्या नहीं या फिर अतंत्र मंत्र कैसे होते हैं क्या होता है लेकिन वो मस्ती में या मस्ती में नहीं तो बहुत दुख में कभी-कभी बोल देते हैं कि अगर मुझे पता चल जाए कि कोई मंत्र हो इसका तो कोई मंत्र म यह मुझे पता चल जाए कि ऐसा करके कोछ जादू तो लाओ में वो कर लो तो वो जेनुए नहीं कह रहे होते हैं इस जिस दाट कि कभी-कभी मन करता है कि लाओ में यही कर लो कभी-कभी मन करता है कि मैं यही रास्ता अपना लो तो मुझे लगता है कि उनके दिमाग में आता यह बहुत mysterious और secretive हो रहे हैं और आपको दूर से का मतलब social media पर भी हो सकता है social media से आपको stock कर रहे हैं आप पर नज़र रख रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि आपके बारे में information रख रहे हैं पर छुप के हो कि वो आपको पता नहीं चलने देंगे और बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि आपको पता लगे एक काड़ा लेते हैं ऐसी डेक से देन भी टेक अनधर डेक मुझे ऐसा लगता है विवर्स कहीं न कहीं यह जो इनसान है यह जूटे सपने नहीं दिखाना चाहते किसी को जूटे वादे नहीं करना चाहते किसी से या खुद भी जूटी ब्रह्म की दुनिया में नहीं रहना चाहते वो चाहते हैं जो हो रियालिटी में हो मैं अपने मन में कुछ मान लूँ कि सवच्छा हो जाएगा मुझे विश्वा से कि ऐसा होगा मतलब वो कुछ मानना नहीं चाहते वो किसी ब्रह्म में नहीं रहना चाहते ना वो आपको किसी ब्रह्म में रखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि आपको जो पता चले यह जो भी डिसिजिन गो लें तो आपको भी वो किसी ब्रह्म में ना रखे आपको भी reality पता हो मुझे ऐसा लगता है कि ये भी इनकी एक सोच है आज की कि इन्हें खुद को ये किसी और को किसी illusion में नहीं रखना है सब को कही न कही reality ही बतानी है इसी वजह से मुझे लगता है कि जो reality है वो ये है कि इनका दिल चाहता है आपकी तरफ बढ़ना और ये reality आपको पता होनी चाहिए और वो आपको कुछ भी offer नहीं करते हैं क्योंकि situation ही ऐसी है कि वो आपको कुछ commit कर ही नहीं सकते कोई चीज कमिट कर देना फिर वो चीज ना कर पाना फिर तो वो commitment तोड़ना हो गया तो वो commitment नहीं कर सकते हैं ऐसा लगता है कि वो आपको ब्रह्म में नहीं डाल सकते इसलिए आपको commitment नहीं कर सकते एक जूटा वादा एक जूटा दिखावा नहीं कर सकते इसलिए बहुत कुछ नहीं कर रहे हैं जो कुछ कर सकते हैं, ओके? मुझे लगता है, वीवर्स के एक एक sudden change इस situation में आएगा जरूर, एक unexpected sudden change यहाँ पर आएगा जरूर, आपके person भी expect कर रहे हैं, कैसा कोई change आ जाए, miracle expect कर रहे हैं, यह कर रही है, male female दोनों के लिए applicable है reading, मुझे यह भी लगता है, वीवर्स के, आपके person आपकी तरफ travel करके आना चाहते हैं, तो यह message उन लोगों के लिए हैं, जिनके बीच long distance है, जो लोग अलग city, अलग state, अलग country, अलग village, अलग town में रहते हैं, दूरियां है, एक geographical distance है, तो लगता है कि वो आपके तरफ travel करके पहुचना चाहते हैं, और अगर आप लोग same city में हैं, same जगह में हैं, तो यह भी हो सकता है कि वो कहीं travel करक का प्लान बन सकता है, या बन रहा है, जाने वाले हैं, जाके आए हैं, या फिर कहीं बाहर गए हुचना है, तो मुझे ट्रावलिंग भी डज़र आ रही है, और जिनके लिए long distance है, मुझे लगता है, आपकी तरफ ही बढ़ना चाहते हैं, येस, oh my god, that is sad, this is very sad, वीवर सुन बनना चाहते थे, आपके दिल के सबसे close, आपके सबसे करीब, आपके, you know, आपके closest person आपके लाइफ के बनना चाहते थे, या चाहती थी, and now they are feeling like there is someone who is from outside, अभी उनको अंदर से ऐसा फील हो रहा है, कि जैसे वो एक outsider है, वो आपके अपने नहीं कोई पराएं है, या वो जैसे कि वो बाहर से ही सिर्फ आपको देख रहे हैं, क्योंकि मैंने stocking वाले बात कहीं ना कि stock, या observe करना दूर से, तो उनका अपके अपको अपको आपको आपको अपको यह स्टॉप कर रहे हैं, यह सब चीज़े उनको फील कर रहे हैं, कि आप उनके अपने नहीं कोई पर कि बीच साइलेंस है, यह भी हो सकता है कि आप दोनों में से कोई किसी को साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहा है, या दे रहा था, बट यहां पर साइलेंस दिख रहा है, तो हो सकता है, आप दोनों के बीच बिलकुल खामोशी है, बिलकुल साइलेंस है, ना आप कुछ कहते हो कि बोले तो बोले क्या कहीं तो कहीं क्या लड़े तो लड़े कैसे और पूछना है तो पूछें क्या तो क्या करें तो एक और टाइप की silence भी हो सकते है यह जो आप दोनों की बिच मेंटेन है लेकिन silence का मतलब यह नहीं कि सब कुछ खतम है silence है सिर्फ लेकिन chemistry दोनों तरफ बराबर है chemistry है बराबर अगर हम आपके और उनके date of birth की बात करें तो यहां पर हो सकता है 11, 21, 31, 1 8, 18, 28, 5, 15, 25, 9, 19, 29 2, 12, 22, 22, 22, 8, 3, 13, 23 यह कुछ dates हो सकते हैं जिसमें आपका उनका जलंदे नहीं हो सकता है अगर यह birth date मैच नहीं करते हैं तो भी reading आपके साथ resonate कर सकती है आपका और उनका birth month हो सकता है August, May, September, November, February, March, Yes यह कुछ महीने हैं जिसमें आपका यह उनका जनब दिन हो सकता है तो वीवर्स यह थी reading आपके लिए helpful और relatable रही है अगर इस reading ने आपको थोड़ा भी guide किया है तो वीडियो को like करे, comment करे, share करे, subscribe करे और bell icon को press करे चले मलते हैं अगली reading में तब तक के लिए और बद् aba मले था मैं और अपके खाया करे लिए झाल झाल